हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में दोस्तों। और बात करेंगे हम लोग ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका वुमेन्स के बीच में दोस्तों जो मैच खेला जाएगा T20 World Cup में, उसके बारे में। दोस्तों इस मैच के लिए वीडियो में ग्रैंड लीग की यूनिक टीम क्रिएट करके दूंगा दोस्तों। साथ में आपको इस वीडियो में भी पता चलेगा कि दोनों टीम्स के दोस्तों कौन कौन से बॉलर रहेंगे जो कि अपने चार ओवर कंफर्म बॉलिंग करने वाले हैं, कौन सा बॉलर का ओवर आज के मैच में कट होता हुआ दिखेगा, बैटिंग सेक्शन में दोस्तों कौन सा बड़ा प्लेयर फ्लॉप होने वाला है, आज के Grand League Team से दोस्तों आपको किस प्लेयर को ड्रॉप करना है, कौन से प्लेयर को आपको ट्रम्प कार्ड के रूप में दोस्तों आपके अपने टीम में रखना है। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की तरफ से कितने प्लेयर लेके जाने हैं आपको, साउथ अफ्रीका की तरफ से कितने प्लेयर लेके जाने हैं। साथ में दोस्तों आपको इस वीडियो में भी पता चलेगा कि इस मैच के लिए आपको ग्रैंड लीग का कैप्टन और वाइस कैप्टन किसको देना है अगर आप यहाँ पर दोस्तों तीन से चार टीम क्रिएट कर रहे हो तो। दोस्तों वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में दोस्तों जितना भी आपके मन में डाउट्स है इस मैच के रिलेटेड, सारा डाउट सारा कन्फ्यूजन क्लियर होने वाला है। आप इस वीडियो को सिर्फ शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। वीडियो में दोस्तों आपको काफ़ी कुछ देखने, सीखने और समझने को मिलने वाला है। रिसेंट फॉर्म देखोगे तो ऑस्ट्रेलिया का काफ़ी ज़बरदस्त चल रहा है मेरे भाई यहाँ पर टी ट्वेंटी आई में, और साउथ अफ्रीका का देखोगे तो भाई इनका भी ठीक चल रहा है, सिर्फ इन्होंने एक मैच को यहाँ पर हारा हुआ है। ये मैच दोस्तों खेला जाएगा दुबई के ग्राउंड पर, ठीक है, दुबई के ग्राउंड पर खेला जाएगा दो, दोस्तों, जो कि यहाँ पर एक बैलेंस पिच मिलने वाली है। यहाँ पर दोस्तों स्पिनर्स को भरपूर मदद मिलेगा क्योंकि यहाँ पर दोस्तों वुमेन्स के गेम में ना स्पिनर्स भी दोस्तों वहाँ पर आपको अठारहवें, उन्नीसवें, बीसवें ओवर में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। इसी के लिए दोस्तों यहाँ पर स्पिनर्स का विकेट का कॉलम थोड़ा सा ज़्यादा आपको दिखने वाला है। बाकी यहाँ पर दोस्तों मौसम पूरा ही साफ रहेगा, बारिश होने की कोई भी यहाँ पर दोस्तों संभावना नहीं है। लास्ट के यहाँ पर दोस्तों पाँच टी ट्वेंटी में देखा गया है दोस्तों जो भी टीम यहाँ पर पहले इनिंग में बैटिंग करती है वो आपको एक सौ दस से लेकर एक सौ तीस के बीच में रन बना ही देती है स्कोर बोर्ड पर। इस मैच में भी दोस्तों आप लोग उम्मीद करके चलेगा एक सौ तीस एक सौ चालीस रन बनते हुए आपको इस मैच में भी दिखने वाले हैं। लास्ट के यहाँ पर दोस्तों पाँच टी ट्वेंटी में टोटल जो विकेट गिरे ना बावन विकेट गिरे, जिनमें से यहाँ पर पेसर्स ने जो विकेट गिराए सोलह और स्पिनर्स ने जो विकेट लिए छत्तीस। तो स्पिनर्स यहाँ पर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अब दोनों टीमों के बीच में छः मुकाबले खेले जा चुके हैं और दोनों के टीमों के बीच में देखोगे तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो मैच विन की है ना ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पाँच बार विन की और साउथ अफ्रीका ने सिर्फ एक बार विन की हुई है। यहाँ पर देखेंगे दोनों टीम्स के बीच में आखिरी मुकाबला किस दिन खेला गया था, तो दोस्तों ये जो आखिरी मुकाबला था तीस जनवरी 2024 को खेला गया था बेलवरी ओवल हॉबर्ट में, जो कि यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया वुमेन ने साउथ अफ्रीका वुमेन्स को दोस्तों पाँच विकेट से मैच को हरा दिया था। उससे पहला वाला देखोगे तो यहाँ पर अट्ठाईस जनवरी को खेला गया था 2024 में, यहाँ पर दोस्तों मोका ओवल में खेला गया था कैनबेरा में, जिसको भाई साउथ अफ्रीका ने ऑस्ट्रेलिया को हरा दिया था। ठीक है, तो भाई काफ़ी टक्कर का मुकाबला होने वाला है, एक तरफा दोस्तों मैच नहीं होगा। यहाँ से दोस्तों मैं आपको ग्रैंड लीग की टीम क्रिएट करके दूंगा। उससे पहले आप लोगों से छोटी सी विनती है दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को ऑन कर दीजिएगा ताकि दोस्तों आपको नेक्स्ट मैच की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। विकेट कीपर सेक्शन में दोस्तों देखोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी बीथ मुनी और एस जाप्ता। एलिजा हेली दोस्तों स्टार्टिंग के कुछ मैचेस खेले, उसके बाद इनका जो फॉर्म था डाउन जा रहा था, तो फिर ऑस्ट्रेलिया की टीम बीथ मुनी के साथ में ग्रेस हैरिस से ओपनिंग कराना चालू करा देती है। यहाँ पर दोस्तों देखो बीथ मुनी आपके लिए सबसे सेफ और सबसे बेस्ट पिक रहेगी। एस जाप्ता का पिछले चार मैच की बात करें तो इनकी बैटिंग ही नहीं आई है दोस्तों, क्योंकि आपको ये आठ नंबर पर बैटिंग ऑर्डर करके देने वाली है। तो यहाँ पर सबसे सेफ पिक आपके लिए बीथ मुनी है। रिसेंट में दोस्तों इन्होंने फ्लॉप का प्रदर्शन किया, उससे पहला पंद्रह, उससे पहला चालीस का स्कोर किया, लेकिन आपके पास दोस्तों कोई भी ऑप्शन नहीं है। यहाँ पर आपको बीथ मुनी ही आपको ड्रीम टीम में आती हुई दिखेगी। बैटिंग सेक्शन में दोस्तों सबसे पहला जो प्लेयर दिखेगी आपको एलेक्स पेरी दिखेगी, जो कि दोस्तों इनका सिलेक्शन बहत्तर परसेंट सिलेक्शन है और एक सौ इकतालीस पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में दे चुकी है। बैटिंग ऑर्डर दोस्तों तीन नंबर पे है, बॉलिंग बिल्कुल भी नहीं कराएंगे दोस्तों। रिसेंट में इन्होंने बत्तीस रन का स्कोर किया, बाईस रन का स्कोर किया और ये तीस रन का स्कोर किया। तो यहाँ पर आप देखोगे ना तो यहाँ पर दो मैच में इन्होंने तीस प्लस का स्कोर करके आ रही है, ठीक है। एक मैच में भी इन्होंने बीस का स्कोर किया। तो बैटिंग से दोस्तों आपको पॉइंट्स जरूर देके जाएंगे, प्लस यहाँ पर आपको बॉलिंग करने का बिल्कुल भी इनसे उम्मीद मत करके चलिएगा। अगर आप इनको अपने टीम में रख रहे हो तो as a batsman he pure batsman के रूप में रखिएगा मेरे भाई, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों लॉरा की बात करेंगे, ठीक है। अब लॉरा का देखोगे तो यहाँ पर मेरे भाई इनका जो सिलेक्शन है ना 85% दोस्तों सिलेक्शन है, ठीक है। और इन्होंने अभी तक इस टूर्नामेंट में 212 पॉइंट दे चुकी हैं, ठीक है। और गजब के प्लेयर दिख रही हैं, रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है। रिसेंट में इन्होंने फ्लॉप का प्रदर्शन किया, उसके बाद चालीस, फिर यहाँ पर दोस्तों फोर्टी रन का स्कोर किया हुआ है। तो इस मैच को अगर छोड़ दिया जाए दोस्तों तो इन दोनों मैच में इन्होंने चालीस का स्कोर किया हुआ है। और इस मैच में दोस्तों देखो बड़ा मैच है तो भाई बड़े मैच की बड़ी प्लेयर है, तो यहाँ पर दोस्तों एल एलेक्स पेरी और लॉरा दोनों को दोस्तों आप अपनी टीम में लेके जाइएगा। देखो लॉरा की बात करें ना तो साउथ अफ्रीका अगर दोस्तों सेकेंड इनिंग में बैटिंग करेगी ना तो आप यहाँ पर इसको और इसके साथ में टी ब्रिट्स जो ओपनिंग करने के लिए आएगी दोनों ही ओपनर को लेके जा सकते हो। लेकिन बैटिंग फर्स्ट करेगी अगर साउथ अफ्रीका की टीम तो दोनों ओपनर में से किसी एक ओपनर को लेके जाना है। ये दोस्तों अप्लाई होगा ऑस्ट्रेलिया के साथ में भी और ये रूल अप्लाई होगा साउथ अफ्रीका के साथ में भी मेरे भाई, ठीक है। क्योंकि दोस्तों देखो कमजोर टीम नहीं है सामने, दोनों ही टक्कर की टीम है, तो विकेट्स तो दोस्तों गिरेंगे, सात से आठ विकेट्स दोनों टीम के गिरने वाले हैं। यहाँ पर उसके बाद बात करें टीएमसी ग्रेथ की, उससे पहला दोस्तों मैं आपको बता दूं इस वीडियो में जो मैं आपको ग्रैंड लीग की टीम क्रिएट करके दूंगा ये मेरी ग्यारह प्लेयर की दोस्तों ग्रैंड लीग की फिक्स टीम रहेगी कैप्टन वाइस कैप्टन के साथ में। इसके साथ में दोस्तों हम लोग अपने टेलीग्राम पर तीन ग्रैंड लीग की टीम और भी देंगे टॉस होने के बाद। तो दोस्तों अगर आप ज़्यादा टीम से ग्रैंड लीग प्ले करते हो तो आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक करना, टेलीग्राम जाके ज्वाइन कर लेना है। इंडिया और बांग्लादेश के टी ट्वेंटी I series में दोस्तों तीन मैचों की सीरीज थी, दो मैचों में दोस्तों हमने ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक लाई और मैंने ग्रैंड लीग विन किया हुआ है दोनों ही मैचेस में दोस्तों। पहले वाले मैच में दोस्तों साढ़े आठ सौ प्लस पॉइंट था हमारा और तीसरे मैच में तो दोस्तों नौ सौ प्लस पॉइंट था। Captain Ravi Bishnoi, vice captain हमारा सूर्य कुमार यादव था। काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्म कर रही थी दोस्तों हमारी टीम, वो काफ़ी अच्छा पैसा कमा रहे हैं हम लोग। तो आप भी जाके जुड़िएगा वहाँ पर दोस्तों, आपको टॉस होने के बाद ग्रैंड लीग की टीम भी मिलेगी आपको तीन टीम। यहाँ पर दोस्तों हम लोग टीएमसी ग्रेथ के बारे में बात कर रहे थे, तो देखोगे तो इनका सिलेक्शन 21% सिलेक्शन है और 105 पॉइंट अभी तक ये दे चुकी है। बैटिंग ऑर्डर दोस्तों छह नंबर पे है, बिल्कुल भी बॉलिंग नहीं कराएंगे दोस्तों। रिसेंट की बात करें ना तो इन्होंने रिसेंट में बत्तीस रन का स्कोर किया, उसके बाद फ्लॉप गई, फिर उसके बाद यहाँ पर नौ रन बना के एक विकेट निकाला हुआ है। लेकिन दोस्तों पिछले मैच की बात करें ना तो इन्होंने पिछले मैच पर सिर्फ और सिर्फ बैटिंग से दोस्तों पॉइंट दिया हुआ है, बॉलिंग बिल्कुल भी नहीं करा रही। अगर दोस्तों बॉलिंग यहाँ पर कराए ना तो एक आपके लिए काफ़ी एक अच्छी ऑप्शन के रूप में आपको दिख सकती है मेरे भाई, डिफरेंशियल पिक साबित हो सकती है। अगर दोस्तों जो इनके प्रॉपर पाँच से छः बॉलर है उनमें से किसी की पिटाई हो गई तो आपको टीएमसी ग्रेथ और ग्रेस हैरिस के रूप में आपको ये दोनों प्लेयर में से कोई एक प्लेयर एक से दो ओवर आपको बॉलिंग करता हुआ जरूर दिखेगा। उसके बाद दोस्तों टी ब्रेड से यहाँ पर 69% सिलेक्शन है, 220 पॉइंट दे चुकी है दोस्तों। रिसेंट फॉर्म काफ़ी तगड़ा चल रहा है, रिसेंट में इसने 42 रन, उसके बाद यहाँ पर दोस्तों 43 रन, फिर 13 रन का स्कोर किया। देखोगे तो यहाँ पर दो मैच में दोस्तों इन्होंने 40 प्लस का स्कोर किया हुआ है, काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग किया हुआ दोस्तों। तो यहाँ पर आप इनको अपने टीम में लेके जा सकते हो। मैं लॉरा के साथ में जा रहा हूँ, आप चाहो तो भाई टी ब्रेड्स के साथ में दोस्तों जा सकते हो। किसी एक ही ओपनर को लेके जाना है, दोनों ओपनर को आपको गलती से भी नहीं लेके जाना है, दोनों ओपनर को आपको दोस्तों सेकेंड इनिंग में लेके जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल के लिए मैं दोस्तों टी ब्रिट्स को ड्रॉप करके चलूंगा। उसके बाद पी लीचफील्ड के बारे में बात करें तो दोस्तों पाँच परसेंट सिलेक्शन है और नब्बे पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में दे चुकी है। बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है दोस्तों, पाँच नंबर पर बैटिंग ऑर्डर है। और रिसेंट में बात करें तो इन्होंने पंद्रह और अठारह और उसके बाद नौ रन का स्कोर किया हुआ। तो देखोगे तो दोनों मैच में इन्होंने पंद्रह प्लस का स्कोर किया हुआ है। ऑस्ट्रेलिया की टीम अगर पहली इनिंग में बैटिंग करेगी ना तो फिर आप ट्राई कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। फर्स्ट इनिंग में इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती हैं। उसके बाद ग्रेस हैरिस की बात करें तो पंद्रह परसेंट सिलेक्शन है और पचपन पॉइंट अभी तक दे चुकी है। बीथ मूनी के साथ में दोस्तों ओपनिंग करने के लिए आएंगी। रिसेंट में इन्होंने चालीस रन का स्कोर किया, उससे पहला फिर फ्लॉप, उसके बाद फिर उन्नीस रन का स्कोर किया हुआ है। यहाँ पर दोस्तों अगर ये दो से तीन ओवर बॉलिंग करने का इनको मौका मिल जाए ना तो इनसे बेहतर दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए एम खैप के साथ में कोई डिफरेंशियल साबित हो ही नहीं सकता है दोस्तों। लेकिन ये बॉलिंग नहीं कराएंगे दोस्तों तो एज अ बैट्समैन खेलेंगे तो दोस्तों देखो बैट्समैन को आउट होने के लिए सिर्फ एक बॉल की ज़रूरत है, ठीक है। और यहाँ पर बैट्समैन को रन बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा बॉलों की जरूरत पड़ती है, लेकिन बॉलर को आउट करने के लिए चौबीस गेंद में से दोस्तों सिर्फ एक गेंद की जरूरत पड़ती है एक बैट्समैन को आउट करने के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों ग्रेस हैरिस को हम एलिमिनेट करके चलेंगे, ड्रॉप करके चलेंगे। ये बॉस की बात करें तो दोस्तों छः परसेंट सिलेक्शन है, अट्ठासी पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में दे चुकी है। बैटिंग ऑर्डर दोस्तों देखो तीन नंबर पे है, ठीक है। और रिसेंट में बात करें तो इन्होंने पच्चीस रन का स्कोर किया, फिर उसके बाद ग्यारह रन, फिर उसके बाद अट्ठारह रन। प्लेयर तो दोस्तों काफ़ी ठीक ठाक है, लेकिन भाई बड़ी प्लेयर है सामने, बड़ी टीम है सामने और उनके बड़े प्लेयर भी हैं, बॉलिंग करने के लिए आएंगे तो मुझे नहीं लगता है कि दोस्तों इस मैच में कुछ बड़ा करके जाएगी। अगर आपको लगता है दोस्तों तो आप इनको अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। मैं तो फिलहाल के लिए दोस्तों दो ही यहाँ पर बैट्समैन को लेके जाऊंगा, एलेक्स पेरी और लॉरा वोल्डोट को। बैट ऑलराउंडर में बात करेंगे मैजेनी कैप की, तो दोस्तों देखोगे तो छियानवे परसेंट जनता अपनी टीम में लेके जा रही है, दो सौ चौहत्तर पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में दे चुकी है। चार नंबर पे बैटिंग ऑर्डर है, पूरे चार ओवर बॉलिंग करेंगे दोस्तों। और रिसेंट मैच की बात करें तो इन्होंने दोस्तों तेरह रन बना के एक विकेट निकाला हुआ है, उसके बाद तिरालीस रन बना के जीरो विकेट निकाला हुआ है, फिर उसके बाद यहाँ पर छब्बीस रन बना के एक विकेट निकाला हुआ है। तो काफ़ी अच्छे फॉर्म में दिख रही हैं। तीन मैच में से दोस्तों दो मैच में इन्होंने विकेट निकाला बॉलिंग से, बाकी दो मैच में दोस्तों इन्होंने बैटिंग से परफॉर्मेंस भी दिया हुआ है। प्लस दोस्तों ये आपको बॉलिंग करते हुए भी दिखेंगी पावर प्ले में भी, और यहाँ पर दोस्तों काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा, पूरे चार बार बॉलिंग भी करके जाएंगी तो अपने टीम में लेके जाइएगा। उसके बाद एलेक्स यहाँ पर दोस्तों गार्डनर के रूप में दिखेंगे दोस्तों। ये प्लेयर का सिलेक्शन देखोगे तो यहाँ पर पंचानवे परसेंट सिलेक्शन है अब बैटिंग ऑर्डर देखोगे तो दोस्तों चार नंबर पे इनका बैटिंग ऑर्डर है, 270 पॉइंट अभी तक दे चुकी हैं, पूरे चार ओवर बॉलिंग कंफर्म करने वाली है दोस्तों। पावर प्ले प्लस यहाँ पर आपको दोस्तों डेथ में बॉलिंग करके देंगी। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो दोस्तों इनका जो रिसेंट फॉर्म है छः रन बना के एक विकेट, फिर सात रन बना के चार विकेट, उसके बाद छः रन बना के जीरो विकेट। तो दोस्तों देखोगे ना तो दो मैच में इन्होंने काफ़ी ताबड़तोड़ बॉलिंग से विकेट निकाला हुआ है, लेकिन अभी तक इन्होंने तीन मैच में इनका बल्ला नहीं बोला है और बीस रन का भी स्कोर इन्होंने किया नहीं है। जो भी ये पॉइंट दे रही हैं वो आपको बॉलिंग से ही दे रही हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मस्ट है पिक रहेगी, अपने टीम में आप जरूर लेके जाइएगा। छोले ट्रेन की बात करें ना तो यहाँ पर दोस्तों तिरालीस परसेंट सिलेक्शन इसका और 106 पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में दे चुकी है। आपको दोस्तों ये बॉलिंग भी करते हुए दिखेगी, तीन से चार ओवर बॉलिंग करके देगी। इन्होंने दोस्तों पिछले मैच में तीन ओवर बॉलिंग भी किया था और काफ़ी अच्छी प्लेयर है दोस्तों। और इनका बैटिंग ऑर्डर छः नंबर पर। रिसेंट फॉर्म की बात करें ना तो दोस्तों दस रन बनाया, जीरो विकेट निकाला। उससे पहले वाले मैच में दो रन बना के दो विकेट निकाला, उससे पहले वाले मैच में एक रन बना के जीरो विकेट निकाला। तो पिछले मैच में तो दोस्तों इन्होंने तीन ओवर बॉलिंग किया था और आपको भाई बैटिंग से भी पॉइंट्स देके जाएगी, यहाँ से अच्छी पीके जरूर लेके जाएगा। अब ये सदरलैंड दोस्तों स्टार्टिंग में तो परफॉर्म नहीं कर रही थी और इनको उतना मौका भी नहीं मिल रहा था, लेकिन दोस्तों इन्होंने जब से एक मैच में तीन विकेट निकाला तब से पूरे चार बार बॉलिंग कंफर्म कर रही हैं और बैटिंग ऑर्डर आठ नंबर पे है और तिरासी परसेंट जनता अपने टीम में लेके जा रही है। तीन सौ नौ पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में दे चुकी है। रिसेंट फॉर्म देखोगे तो लगातार दोस्तों विकेट पे विकेट निकाल रही है, ठीक है। दस रन दो विकेट, फिर उसके बाद तीन विकेट। तो बैटिंग से तो आप उम्मीद मत करना कि आपको ये पॉइंट्स देके जाएंगे, रन बना के जाएंगी, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है दोस्तों, ठीक है। आठ नंबर पर बैटिंग ऑर्डर है, लेकिन आप इनसे पूरा उम्मीद करना कि चौबीस गेंद में से दोस्तों ऐसा दो से तीन गेंद ऐसा जरूर फेंकेंगी जिससे दोस्तों इनको दो से तीन विकेट जरूर मिलेगा। तो चार ओवर दोस्तों बॉलिंग कन्फर्म कराने वाली है, तो भाई पावर प्ले प्लस यहाँ पर आपको डेथ में भी बॉलिंग करके देंगी, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगी ये सदरलैंड को आप अपनी टीम में लेके जरूर जाइएगा। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों जॉर्जिया वेयरहैम की बात करें ना तो सत्तर परसेंट सिलेक्शन और एक सौ सड़सठ पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में दोस्तों दे चुकी है। सात नंबर की दोस्तों प्लेयर है, तीन से चार ओवर आपको ये बॉलिंग करके देने वाली है। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो दोस्तों फ्लॉपी है रिसेंट में, उसके बाद दो विकेट निकाला हुआ है, फिर चार रन बना के एक विकेट निकाला हुआ है। तो यहाँ पर आप देखोगे तो दो मैच में इन्होंने विकेट जरूर निकाला हुआ है, एक मैच में एक विकेट, एक मैच में दो विकेट। लेकिन जो पिछला मैच था इन्होंने परफॉर्मेंस काफ़ी डीप गया इनका, ना ही बैटिंग चली ना ही बॉलिंग चली। लेकिन दोस्तों ओवर कंफर्म करेंगे, अपने टीम में आप लेके जाइएगा। एंडी क्लार्क के रूप में दोस्तों एक ट्रंप कार्ड पिक निकल रहा है यहाँ से, एक सौ बीस पॉइंट अभी तक दे चुकी है, तीस परसेंट सिलेक्शन है दोस्तों, आपको तीन से चार ओवर बॉलिंग करके देगी। पिछले मैच में भी दोस्तों इसने तीन ओवर बॉलिंग किया था। बैटिंग ऑर्डर की बात करें तो सात नंबर पे बैटिंग ऑर्डर है। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो दोस्तों फ्लॉप चली है, उसके बाद दो विकेट, उसके बाद एक रन बना के एक विकेट। तो इस मैच को छोड़ दिया जाए ना, तीन दोनों मैच में इन्होंने विकेट निकाला है और सामने टीम काफ़ी स्ट्रांग है, तो भाई साउथ अफ्रीका के भी विकेट जाएंगे और विकेट जाएंगे तो दोस्तों इसकी बैटिंग आएगी, तो बैटिंग आएगी तो दोस्तों आपको पॉइंट्स भी देके जाएगी बैटिंग से, प्लस बॉलिंग तो करा के ही जाएगी। तो यहाँ से दोस्तों ट्रम्प कार्ड पिक रहने वाली है, एंडी क्लार्क को लेके जाइएगा।
सुजू लुइस दोस्तों यहाँ पर सात परसेंट सिलेक्शन है दोस्तों और छिहत्तर पॉइंट अभी तक दे चुकी हैं। एक ओवर कराई थी दोस्तों पिछले मैच में और इस मैच में भी आपको एक से दो ओवर करती हुई दिख जाएंगी। पाँच नंबर पे दोस्तों बैटिंग ऑर्डर है, ना ही इनके बैटिंग चल रही ना ही इनकी बॉलिंग चल रही है। पिछले मैच में दोस्तों फ्लॉप गई, उसके बाद फिर अठारह रन बना के एक विकेट निकाला, उसके बाद फिर एक रन बना के जीरो विकेट निकाला। तो यहाँ पर दोस्तों देखो ये बॉलिंग तो करा नहीं रही है, अगर ये बॉलिंग कराती तो फिर आपके लिए दोस्तों एक डिफरेंशियल पिक साबित हो सकती थी। कम प्ले कम सिलेक्शन में एक ट्रम्प कार्ड पिक यहाँ से दोस्तों निकल सकती थी, लेकिन आराम से इसको ड्रॉप करके चलिएगा। उसके बाद यहाँ से एक डायरेक्शन है जो कि छः परसेंट सिलेक्शन है दोस्तों और आपको आठ नंबर की प्लेयर के रूप में दिखेगी। एक ओवर पिछले मैच में कराई थी तो दोस्तों इस मैच में भी आपको एक से दो ओवर करके दे सकती है। रिसेंट फॉर्म देखोगे तो दोस्तों एक विकेट, उसके बाद एक रन बना के एक विकेट, उसके बाद बीस रन का स्कोर किया। तो भाई यहाँ से इसके ऊपर भी आप नजर रखना, दोनों मैच में दोस्तों इन्होंने एक एक विकेट भी निकाला हुआ है और तीसरे मैच में इन्होंने बीस करा बीस रन भी बनाया होती है। यहाँ से दोस्तों छः परसेंट में आपको प्लेयर मिल रही है। तो साउथ अफ्रीका वुमन अगर बॉल फर्स्ट करेगी या बैट फर्स्ट करेगी तो आप यहाँ से दोस्तों एक ट्रम्प कार्ड के रूप में अपने टीम में इसको ट्राई कर सकते हो। हालांकि दोस्तों पिछले मैच में एक ही ओवर बॉलिंग किया था और उसको विकेट मिल गया था, तो भाई इसका लक भी साथ दे रहा है, तो आप चाहो तो इसको ऊपर अपने टीम में ट्रम्प कार्ड के रूप में रख सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में दोस्तों मेघना शॉट है जो कि छियासी परसेंट के रूप में आपको प्लेयर इस सिलेक्शन के रूप में मिल रही है और पूरे चार ओवर दोस्तों बॉलिंग कंफर्म करके देगी। दो सौ बानवे पॉइंट दिया हुआ है। और मेघना शॉट की बात करें तो दोस्तों पावर प्ले प्लस आपको डेथ में बॉलिंग करके भी देगी। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो दोस्तों एक विकेट, फिर एक विकेट, फिर तीन विकेट, तो काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में चल रही है, तो लेके जाइएगा। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों बात करेंगे सोफिया मोलिनिक्स का, जो कि देखोगे तो यहाँ पर 83 परसेंट सिलेक्शन है, दो सौ तिरसठ पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में दे चुकी है। सोफिया मोलिनिक्स दोस्तों नौ नंबर की प्लेयर है, पूरे चार बार बॉलिंग कंफर्म कराने वाली है। ये दोस्तों आपको डेथ और पावर प्ले दोनों में बॉलिंग करके देगी। रिसेंट फॉर्म देखोगे तो दो विकेट, फिर एक विकेट, फिर दो विकेट, तो दोस्तों हर मैच में विकेट निकाल रही है, आराम से अपने टीम में आप लेके जरूर जाइएगा। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों एन मालबा के रूप में आप प्लेयर मिल रही है। सिलेक्शन देखोगे तो 86 परसेंट सिलेक्शन है, 317 पॉइंट अभी तक इस टूर्नामेंट में दे चुकी है। इसके भी दोस्तों चार बार बॉलिंग कंफर्म कराने वाली है। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो दोस्तों एक विकेट, उसके बाद तीन विकेट, फिर एक विकेट, तो देखोगे तो दोस्तों हर मैच में विकेट निकाल रही है, आपको पावर प्ले प्लस डेथ में दोनों में बॉलिंग करके देगी। तो यहाँ से आप इनको भी अपने टीम में ट्राई कर सकते हो अगर यहाँ पर आप साउथ अफ्रीका के फेवर में टीम क्रिएट कर रहे हो तो। जिस भी प्ले जिस भी टीम के फेवर में टीम क्रिएट करिएगा उसके बॉलर जरूर रखिएगा, क्योंकि उस टीम अगर वो विन करेगी तो उसके बॉलर विकेट भी भरपूर मात्रा में निकालने वाले हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो मैं टीम क्रिएट कर रहा हूँ वो ऑस्ट्रेलिया के फेवर में कर रहा हूँ, तो इसी के लिए मैं यहाँ पर फिलहाल के लिए एन मालबा को अपनी टीम में नहीं पिक कर पाऊंगा। एक हाका के बारे में बात करें तो दोस्तों तेरह परसेंट के रूप में आपको प्लेयर मिल रही है, ट्रम्प कार्ड पिक रहेगी दोस्तों एक हाका। ये आपको दोस्तों पावर प्ले प्लस डेथ में दोनों में बॉलिंग करके देगी। इक्यासी पॉइंट अभी तक दे चुकी, पूरे चार बार दोस्तों बॉलिंग कंफर्म करा के देगी। रिसेंट फॉर्म काफ़ी गंदा चल रहा है, फ्लॉप गई है, जीरो विकेट निकाला हुआ है, उसके बाद दोस्तों एक विकेट निकाला हुआ है, फिर यहाँ पर जीरो विकेट निकाला हुआ है। तो रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा है। अगर यहाँ पर साउथ अफ्रीका विन कर रही है और आप अगर साउथ अफ्रीका को इस मैच को विन करवा रहे हो तो दोस्तों आप एक हाका को अपनी टीम में रख के जाइएगा, काफ़ी बेहतर प्लेयर परफॉर्म करके जाने वाली है।
डी ब्राउन की बात करें तो दोस्तों रिसेंट फॉर्म काफ़ी ख़राब चल रही है। ये आपको दोस्तों पिछले मैच में एक ही ओवर बॉलिंग की थी तो और इस मैच में भी एक ही ओवर बॉलिंग करेगी। लास्ट के दो मैच में दोस्तों जीरो जीरो विकेट लेके जा रही है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ से इनको एलिमिनेट करके चलिएगा। हम यहाँ पर दोस्तों सीधा रखेंगे सोफिया मेलिनेक्स को। तो सात चार के कॉम्बिनेशन से हमारी टीम क्रिएट हो चुकी है। अब यहाँ पर दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में बात करेंगे, हमको कैप्टन और वाइस कैप्टन किसको देना है। तो दोस्तों यहाँ पर हम कैप्टन देंगे मार्जिना खैप को और वाइस कैप्टन एलिजा गार्डनर को देंगे। सभी लोग दोस्तों दे रहे हैं सदरलैंड को, जो कि दोस्तों सभी लोग को देने दो, वो सिर्फ आपको बॉलिंग से परफॉर्म करके देगी। प्लस यहाँ पर दोस्तों एलिजा गार्डनर आपको बैटिंग प्लस आपको बॉलिंग से दोनों से परफॉर्म करके देगी। एलिजा गार्डनर भी दोस्तों चार बार बॉलिंग करके देगी और ये सदरलैंड भी चार बार बॉलिंग करके देगी। लेकिन दोस्तों एलिजा गार्डनर आपको दोस्तों बैटिंग ऑर्डर चार नंबर पर दिखेगा और यहाँ पर ए सदरलैंड का आपको बैटिंग ऑर्डर आठ नंबर पर दिखेगा। तो जमीन आसमान का फर्क है। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे सेफ पिक यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए दो प्लेयर ही रहने वाले हैं। तो दोस्तों ये टीम है, इसके साथ में आपको हमारे टेलीग्राम पर टॉस होने के बाद तीन Grand League Team और भी मिलेगी। तो आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन करना ना भूलिएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल को अभी तक अगर आपने दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया तो रिक्वेस्ट हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को घंटी को ऑन कर लीजिएगा दोस्तों। और साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आए तो दोस्तों अगर आपका दिल करे तो इस वीडियो को आप लोग एक लाइक भी जरूर कीजिएगा।